हेलो, नमस्ते। आज मैं आप लोग के साथ एक डीआईवाई शेयर कर रही हूँ। एक वेस्ट कार्टून से मैं बनाने जा रही हूँ और लेस से। एक का, कार्टून है, उसके ऊपर लेस को लगाना है इस टाइप से राउंड राउंड करके। मैं आपको बता रही हूँ लगाने के लिए। ऐसे राउंड राउंड घुमाते जाना है और लगाते जाना है। और बीच बीच कोने कोने में थोड़ा थोड़ा ग्लू लगाना है। मैं फेविकॉल से बना रही हूँ, आप चाहे तो और भी ग्लू गन आते हैं उनसे बना सकते हैं। मेरी डीआईवाई कंप्लीट होने वाली है, आधी हो चुकी है और ये एकदम जल्दी बन जाती है, कोई भी इसको बना सकता है, छोटे बच्चे भी बना सकते हैं, एकदम आसान है। और कहीं भी हम इसको रख सकते हैं। डीआईवाई मेरी बन के रेडी होने वाली है। आप चाहे तो कार्टून के अंदर गिफ्ट रैपिंग पेपर से अंदर को भी मतलब चिपका के बना सकते हैं और सुंदर लगेगी उससे, लेकिन मेरे को अंदर रैपिंग पेपर नहीं लगाना था, मेरे को ऐसी रखना था क्योंकि बाहर से दिखाई देगी, अंदर तो दिखाई नहीं देगी। उसके अंदर सामान रखेंगे तो ऐसी ढक जाएगी। और बनने के बाद बहुत सुंदर लग रही है। बनने के बाद आप इसको कहीं भी रख सकते हैं, टेबल में, ड्रेसिंग टेबल के ऊपर, बाथरूम में रख सकते हैं क्लीनिंग का सामान रख के, या फिर आप अलमारी में भी रख सकते हैं छोटी छोटी सामान इसमें डाल के, इधर उधर नहीं होगी। आपके छोटे बच्चे स्कूल जाते होंगे तो उनकी छोटी छोटी सामान रख सकते हैं, टाई, बेल्ट, मोजा, रुमाल, ये सब रख सकते हैं। मेरी डीआईवाई पसंद आई होगी तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और मेरी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट कीजिएगा। Thanks for watching.